Hello students, today we are going to learn about my school in EVS page number 52. My school अपना स्कूल के बारे में हम सीखेंगे। M Y my S C H W L school ये ज़ोर से रीडिंग करने के लिए ओके हाँ इसमें दिखा रखा है स्कूल बिल्डिंग ये ये स्कूल बिल्डिंग लिख रखा है इधर स्कूल बिल्डिंग। स्कूल का स्कूल का बहुत बड़ा मकान होता है अपना अपना स्कूल का याद है? हाँ ये दूसरा स्कूल दिखा रखा है। और स्कूल में और क्या है? स्कूल का नेम बोर्ड होता है। अपना स्कूल में ये नेम बोर्ड देखा है, है BACHPAN प्ले स्कूल ऐसे लिख रखा है देखा है? हाँ ये नेम बोर्ड। और स्कूल बस अपना स्कूल में जो बाहर स्कूल बस खड़ा करते हैं देखा है? हाँ ये स्कूल बस। अपना जो लॉन है हम खेलने का हाँ, ये सारे देख लिया? ओके। अपना स्कूल के बारे में my school का स्पेलिंग लर्न करना। S C H W L school M Y my my school मेरा स्कूल। इसमें नेम बोर्ड है स्कूल बिल्डिंग है स्कूल बस है। बस का स्पेलिंग याद है? स्कूल का स्पेलिंग भी लर्न करो तब my school bus का स्पेलिंग पूरा आ जाएगा ठीक है। इसके बाद प्लेग्राउंड जब हम खेलने के लिए जाते हैं तब आ, क्या क्या मिलते हैं हमको। Swing swing S W I N G swing swing means झूला, हम झूलते हैं। ये सीसो दोनों बच्चे दोनों साइड में बैठ के झूलते हैं। हाँ वो वाला ये सीसो अपने स्कूल में था। फिर वो स्लाइड करने का है बच्चे चढ़ के ऊपर जाते हैं फिर ऊपर से नीचे हाँ स्लाइड करते हैं वो उसका नाम है स्लाइड। ये मेरी गो राउंड ऐसे गोल में घूमता रहता है यह है <coughs> मेरी गो राउंड। और ये sand pit S A N D sand P I T pit sand pit इसमें सैंड डाल रखा है ये सैंड में बच्चे खेलते हैं। और हॉपस्कॉच हॉपस्कॉच में बच्चे ऐसे नंबर डाल डाल के, हम भी पत्थर डाल के डाल के ऐसे एक एक कॉलम बना के हम खेलते हैं। हाँ, इसको बोलते हैं हॉपस्कॉच। हम एक पैर में चल के चल के ऐसे चलते हैं। ये है हॉपस्कॉच। क्या क्या है? S W I N G swing, S W S A W seesaw, S L I D E slide, S A N D P I T sand pit, M E W R Y merry, G O go, R O U N D round, merry go round. और H O P S C O T C H hopscotch. Understand? Swing, seesaw, slide, sandpit, merry go round, hopscotch. Okay, ये अपना जोर से रीडिंग करना। अगर आप याद स्पेलिंग याद कर सकते हैं तो याद कर लो, फिर आगे हमको आसान रहेगा। अभी छोटा छोटा वर्ड्स का स्पेलिंग याद कर लेना है, घर पे बैठ के हाँ, बोर नहीं होना, अपना पढ़ाई कर लेना अच्छे से। और जो जो लेसन मिलते हैं वो अच्छे से उसमें सीख लेना, लापरवाही बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि हम नेक्स्ट ईयर में अगला क्लास में जाएंगे। हमारे पास कुछ कमजोरी नहीं होना चाहिए। पढ़ना नहीं आता, लिखना नहीं आता, समझते नहीं, ऐसा कुछ कमजोरी नहीं होना चाहिए। इसलिए हम अच्छे से पढ़ाई कर लेना। Okay, thank you.